June के महीने में या फिर जुलाई के महीने, जब सेब के दाने के ऊपर काले रंग के छोटे छोटे दाग आना चाहिए और इन लेंटिसेल्स का, इन डॉट्स का यूज जो है ये फ्रूट गैस एक्सचेंज के, के लिए करता है। छुरी से खरोचते हो तो उसके ऊपर से जो है व्हाइट कलर की क्रीम जैसी एक लेयर छुरी के ऊपर या चाकू के ऊपर में आ जाती है। वो जो है उस फ्रूट के ऊपर लगी हुई वैक्स है। जून के महीने में या फिर जुलाई के महीने में, ये दो ऐसे मंथ हैं जब सेब के दाने के ऊपर काले रंग के छोटे छोटे दाग आना चालू होते हैं और ये छोटे छोटे दाग जो है फ्रूट को बहुत भद्दा सा बनाते हैं। एक फ्रूट के ऊपर में 10, 20 या 30, 40 तक ये दाग आपको देखने को मिल सकता है। काले रंग के बहुत छोटे, मानो पेन से एक छोटा डॉट लगाया गया हो, इतने छोटे ये दाग होते हैं। इन दागों को जो है लेंटिसेल ब्रेकडाउन कहा जाता है। ये लेंटिसेल ब्रेकडाउन क्यों होता है, इसी के ऊपर ही आज इस video me hum बात करने वाले हैं। सेब के दाने को जब आप क्लोजली देखते हो, नजदीक से देखते हो, तो दाने के ऊपर आपको जो है व्हाइट व्हाइट से कुछ गोल सा, कुछ सर्कल सा जो है आपको नजर आता है और ये बहुत सारे सर्कल्स होते हैं फ्रूट के ऊपर में और ये जो है आपको पूरे फ्रूट के ऊपर नजर आएंगे, चाहे ये शोल्डर वाली जगह है या फिर ये वाली जगह आपको दिखती होगी इसकी, और फिर जो कैलिक्स एंड है वहां पे भी आपको जो है ये व्हाइट कलर के छोटे छोटे डॉट्स आपको नजर आएंगे। ये जो व्हाइट कलर के डॉट्स हैं, इन इन डॉट्स को जो है लेंटिसेल कहा जाता है और इन लेंटिसेल्स का, इन डॉट्स का यूज जो है ये फ्रूट गैस एक्सचेंज के, के लिए करता है। यहां से गैस एक्सचेंज होती है अंदर और बाहर। तो ये गैस एक्सचेंज का काम ये करते हैं। ये छोटे छोटे महीन छिद्र होते हैं, माइक्रोपोर्स होते हैं, ये यहां से जो है जहां से गैस अंदर बाहर जाती है। तो ये छोटे छोटे छेद जो है जिनको लेंटिसेल्स कहा जाता है, ये इस फ्रूट के काम की चीज है। इन लेंटिसेल्स से जो गैस एक्सचेंज होती है उसी से ही इस फ्रूट की एज को कम या ज्यादा भी किया जा सकता है, जिसमें कि आपको अगर, अगर आपने इंपोर्टेड फ्रूट देखा होगा तो उसके ऊपर जो है जब आप छुरी से खरोचते हो तो उसके ऊपर से जो है व्हाइट कलर की क्रीम जैसी एक लेयर छुरी के ऊपर या चाकू के ऊपर में आ जाती है। वो जो है उस फ्रूट के ऊपर लगी हुई वैक्स है। ये वैक्स हमारे देश में, इंडिया में तो कोई यूज नहीं करता है कि वैक्स कोटिंग फ्रूट के ऊपर लगा दें, क्योंकि यहां पे वैक्स कोटिंग नहीं होती है और ना ही आपको वैक्स कोटिंग करने वाले ऐसे बागवान भाई मिलेंगे जो वैक्स कोट करते हो। लेकिन इंपोर्टेड फ्रूट के ऊपर में ये वैक्स कोटेड आती है और वो ये वैक्स कोट इसलिए लगाते हैं ताकि ये जो लेंटिसेल्स हैं वो बंद हो जाए, यानी फ्रूट के ये जो छोटे छोटे गेट्स हैं ये गेट बंद हो जाए और गैस एक्सचेंज होना बंद हो, ताकि फ्रूट की एज को बढ़ाया जाए, उम्र को उसकी बढ़ाया जाए। इसके लिए वो वैक्स इसके ऊपर चढ़ाई जाती है। फ्रूट की अपनी भी एक वैक्स होती है, नेचुरल वैक्स, वो बहुत कम होती है। जब आप इसको नेचुरल फ्रूट को जब आप ऐसे खरोचोगे चक्कू या छुरी से तो उसके ऊपर कम वैक्स आएगा, उतना नहीं आएगा जितना इंपोर्टेड के ऊपर आता है, कम आएगा। वो जो है इसका नेचुरल वैक्स है, वो इस फ्रूट ने अपने आप अपनी एज को सेट करने के लिए एक लेयर इसके ऊपर चढ़ाई है और ये लेयर जो है, जो इसकी नेचुरल वैक्स है, ये इस फ्रूट को सनबर्न से बचाने में भी काफी हद तक इसका साथ देती है, इसका सहयोग करती है।
ये लेंटिसेल्स जो हैं, जब ड्रॉट कंडीशंस ज़्यादा हो जाती है, एक्सट्रीम ड्रॉट जब होता है, जब सूखा बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो तब जो है फ्रूट के अंदर में कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी हो सकती है, मैग्नीशियम कम हो सकता है, तो उससे जो है उन ऐसी ऐसी परिस्थितियों में ये लेंटिसेल जो है खराब होना चालू होते हैं। ये स्किन के ऊपर के जो छोटे छोटे सेल्स हैं ये मरना चालू होते हैं, खराब होना चालू होते हैं, उसी को ही जो है लेंटिसेल ब्रेकडाउन कहते हैं। और इसमें जो है इन सेल्स का जो कलर है वो ब्लैक कलर हो जाता है। अब इन लेंटिसेल के खराब होने से अगर आपको इसको बचाना है तो आपको जो है कैल्शियम की मात्रा यहां पे पूरी रखनी पड़ेगी। जिन सेल्स के पास कैल्शियम कम होगा, क्योंकि इसके ऊपर तो हजारों ये लेंटिसेल्स है, अगर आप फ्रूट को घुमा करके देखोगे तो हजारों, दस हजार, बीस हजार या तीस हजार, मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई तीस चालीस हजार ये हो सकते हैं ऐसे। तो ये इन लेंटिसेल्स में जिन जिन सेल्स के पास कैल्शियम की कमी होगी वो सेल्स जो है उनके ऊपर जो है ये इंपैक्ट पड़ेगा, चाहे सूखे का चाहे मैग्नीशियम की कमी का। तो इससे बचाव के लिए अगर आप चाहते हैं आपके फ्रूट के ऊपर ये लेंटिसेल ब्रेकडाउन ना हो, तो आपको जो है मई जून में पौधे को कैल्शियम फॉलियर एप्लीकेशन के माध्यम से देना चाहिए। ये सिम्टम आपको जो है जून के महीने में दिखेगा या फिर जुलाई के पहले या दूसरे हफ्ते में आपको दिखेगा, और उस वक्त जो है ज्यादा आपको ये जुलाई के पहले दूसरे हफ्ते में ज्यादा नजर आएगा। जून में थोड़ा सा कम आपको नजर आ सकता है, लेकिन जुलाई के पहले दूसरे या तीसरे हफ्ते में आपको बहुत ज्यादा ये जो है नजर आएगा। तो इसके लिए आपको मई में कैल्शियम की एप्लीकेशन, जून में भी आपको कैल्शियम की एप्लीकेशन। वैसे तो कैल्शियम जो है सेब के पौधे को काफी ज्यादा मात्रा में, क्योंकि ये जो है एनपीके के बाद चौथा ऐसा न्यूट्रेंट है जो पौधे को ज्यादा चाहिए होता है, तो इस न्यूट्रेंट को जो है ज्यादा चाहिए, इसलिए इसकी सप्लाई जो है आपको ज्यादा देनी पड़ेगी। लेकिन कैल्शियम की तरफ लोगों का ध्यान कम होता है। आप सॉइल एप्लीकेशन के थ्रू भी कैल्शियम दे सकते हो और फॉलियर एप्लीकेशन के थ्रू भी कैल्शियम दे सकते हो। केवल अगर फॉलियर एप्लीकेशन से आपने देना है तो आपको जो है जैसे कैल्शियम क्लोराइड है तो उसके 400 या 500 ग्राम की डोज के साथ आपको 8 से 10 स्प्रे आपको करनी पड़ेगी और मैक्सिमम 12 तक आपको स्प्रे उसकी करनी पड़ सकती है। लेकिन इतनी स्प्रे हमारे यहाँ पे कैल्शियम की करना असंभव है, क्योंकि फंजीसाइड की स्प्रे से ही आदमी को टाइम नहीं मिल पाता है। तो ऐसे में 3 या 4 स्प्रे तो फिर भी की जा सकती है। बाकी आप सॉइल एप्लीकेशन के माध्यम से कैल्शियम दे सकते हो ताकि कुछ रिक्वायरमेंट पौधे की जो है वो सॉइल के थ्रू मिल जाए और कुछ रिक्वायरमेंट आप जो है उसकी फॉलियर एप्लीकेशन के माध्यम से पूरी कर देते हो। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप चाहते हो फ्रूट के ऊपर लेंटिसेल ब्रेकडाउन ना आए तो फिर आपको जून के महीने में एक, एक एप्लीकेशन कम से कम मई में, एक एप्लीकेशन आपको जून में, और जुलाई शुरू होने से पहले पहले आपको एक और एप्लीकेशन कैल्शियम की देनी ही चाहिए ताकि ये आपके बगीचे में ना आए। इससे जो है आपकी वो जो परेशानी लेंटिसेल ब्रेकडाउन को देख करके होगी वो परेशानी आपकी रुकेगी। देखिए अगर ये लेंटिसेल ब्रेकडाउन बहुत छोटे साइज का है तो उसके ठीक होने की संभावनाएं बनती है, क्योंकि जैसे ही बारिशें आएगी दूसरे हफ्ते में या पहले हफ्ते में जुलाई के, तो फिर जो है कैल्शियम सॉइल से अपटेक होना चालू होगा। तो कह सकते हैं कि जुलाई के खत्म होते होते अगर ये साइज छोटा है इसका तो ये जो है रिकवर होना चालू हो जाता है और अगस्त की शुरुआत तक आपको जो है ये दिखना बंद हो जाएगा। लेकिन अगर आपका किस्मत खराब हुआ तो ये लेंटिसेल ब्रेकडाउन का जो साइज है ये पिन पॉइंट के साइज से बड़ा हो जाएगा और बड़े होने के बाद फिर ये वापस नहीं आएगा, फिर इसको ये ठीक नहीं हो पाएगा। चाहे आप फिर फॉलियर एप्लीकेशन करो, चाहे आप फिर नीचे कैल्शियम दो, चाहे फिर पौधा ऑटोमेटिकली या नेचुरली जमीन से अपटेक कर रहा हो कैल्शियम को, तो भी वो जो है ठीक नहीं होगा। तो कहने का मतलब अगर इसका साइज कम है तो ये रिपेयरेबल है, कैल्शियम मिलेगा अपने आप रिपेयर होगा। कैल्शियम आप खुद दे रहे हो या फिर पौधा बारिश आने के बाद में कैल्शियम उठाता भी है तो अपने आप भी ठीक हो सकता है। लेकिन मैं ये कहूंगा कि इसके आने से पहले आप जो है कैल्शियम की मात्रा पौधों में बनाए रखें। उस वो आप जो है मई, जून और जुलाई के पहले दूसरे हफ्ते तक फॉलियर एप्लीकेशन के थ्रू पौधे को कैल्शियम दें, ताकि लेंटिसेल ब्रेकडाउन जो है वो आपके फ्रूट्स के ऊपर आए ही ना। नहीं तो ये जो गड्ढ, ये जो लेंटिसेल ब्रेकडाउन है ये जो है गड्ढे की तरह होता है, ये और बड़ा बड़ा होता जाएगा, इसका साइज थोड़ा और बड़ा होगा और जब तक हार्वेस्ट होगा तब तक जो है इसका साइज काफी होगा, लगभग एक सूत के साइज का भी जो है इसका साइज हो सकता है। तो तब जो है फ्रूट आपके काम का नहीं रहेगा, यानी फ्रूट जो है आपको उतना पैसा नहीं दे पाएगा जितना पैसा आपको मिलना चाहिए। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को तुरंत sabscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि अगला वीडियो डलते ही पहला नोटिफिकेशन आपको आए और आप इस वीडियो को देख पाएं। ये वीडियोस हम आपके लिए बनाते हैं और इन वीडियोस को बनाने में हमारा काफी एफर्ट जाता है, और ये इस एफर्ट के बदले में अगर वीडियो लोगों तक नहीं पहुंचता है, लोग इसको नहीं देखते हैं, तो फिर हमारा एफर्ट जो है जाया जाएगा, जिससे कि हमें और वीडियो बनाने के लिए स्टिमुलेशन नहीं मिलता है। हमें और वीडियोस बनाने की प्रेरणा आपका शेयर, आपका कमेंट, आपका लाइक देता है, क्योंकि इससे जो है ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचता है। आप अगर इसको लाइक शेयर करते हो तो हमें जो है और वीडियोस बनाने में इसके लिए प्रेरणा मिलेगी और हम और वीडियोस, और अच्छे वीडियोस, और ज़्यादा नॉलेज के साथ वीडियोस, और बढ़िया कंटेंट उसके अंदर में और अच्छे विजुअल्स उसके अंदर में डाल सकते हैं। तो इस video में फिलहाल इतना ही, आपसे मुलाकात होगी अगली video में। तब तक के लिए बागवानी पढ़ो फिर आगे बढ़ो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।